क्योंकि विश्रास भी दो परकार का है क्या है विश्रास दो परकार का है क्या है इस पोस्टर को देखाना अपनी अज़ देखू इस पोस्टर के दिखाओ के जो हम विश्वास करती हूँ कौन सा करती है जिसे परमेश्य काम करती है दिखाओ पोस्टर को इसको देखाओ यहां पर लिखाएं कि स्कारात्मिक विश्वास और निकारात्मिक जिसे हम positive और negative विश्वास कहते हैं क्या कहते हैं जिसे हम सकारात्मिक विश्वास और निकारात्मिक जिसे इंगलिश में positive और negative बोलते हैं सकारात्मिक विश्वास में positive विश्वास में क्या आता है आनन क्या आता है आनन भरोसा और विश्वास और दूसरी तरफ नेक्टिव विश्वास में कौन से चीज़ें आ जाती हैं? अनन्द की जगा पे चिंता भरोसे की जगा पे संदे समगते हूं? और विश्वास की जगा पे डर और आविश्वास क्या है बोलो? यह चीज़ें अभी positive मतलश कारात्मिक तुमें तो यह चीज़ें और निकारत्मिक में नेक्टिव विश्वास में यह चीज़ें और जब तक यह चीज़ें हमारे अंदर रहेगी हम कभी भी परमेश्य को खुश नहीं कर सकते यसे अभी हमने परचन पड़ा बिना विश्रास परमेश को खुश नहीं कर सकते क्या नहीं कर सकते तो ठीक है ओके तो बिना विश्रास के हम परमेश को खुश नहीं कर सकते इसलिए हमें कौन सा विश्रास करना है विश्रास दो परकार करना बोलो क्या है विशास्ती दो परकार का है पर आप कौन सा विशास्त करते हूं आपको ये मालूम होना चाहिए पता होना चाहिए अगर आपको पता नहीं है तो सबसे पहले इसी लिखा इसी लिए ये वच्चन है कि अपने ढूंडने वालों को वो प्रतिफल देगा क्या देगा अपने ढूंडने वाले को प्रतिफल देगा जो उसे जानते उसे समस्ते कि परमिश्र क्या चाहता है ढूंडने वालों को प्रतिफल देगा और जब तक जैसे इश्यू ने कहा तुम इस जीवन के चिंता न करो क्या खाओगे क्या पीओगे क्या बेहनों है तुम्हें क्या क्या चाहिए इस जीवन की चिंता न करो सबसे पहले तुम किसके रज्जी और सचाई की खोच करो किसे समझो बार में ये सब वस्तुमें सब चीजें जो तुम अपने जीवन में चाते हो तुम्हें मिल जाएंगी क्या जाएंगी इंग्लिश में लिखा एड़िट चुड जाएंगी और इसनल टैस्ट में लिखा जुनानी शबन में ये सब चीजें तुमारे पीछे पढ़कर मिलेंगी क्या होगी ये सब चीजें तुमारे पीछे पढ़कर मिलेंगी पर कब मिलेंगी जब उन्चीजों में आप सिध्ध होगे, क्या होगे, सिध्ध सिध्ध, क्योंकि सिध्धा बेरंग जिन्दगी में रंग बरती है, क्या करती है, सिध्धा बेरंग जिन्दगी में क्या बरती है, रंग बरती है, और किस इंसान के जीवन में रंग बढ़ता है परमिश्य जो अपने आपको बदलता है क्यों बाइबल कहती है कि तुमारे मन के नए हो जाने से जो तुमारा चाल चलने वो क्या है बदलता जाए क्या जाए बदलता जाए समझे हूं, नया जीवन तो मिल क्या, हाँ, बब्टिश्मा लेकर हम एक नए जीवन में आ गया है पर फिर भी परमेशन कहता है तो मरे मन के नए हो जाने से, इस नए जीवन में आने के बाद जो तुम्हारा चाल चर्णन्या वो बदलता जाए, क्या जाए, बदलता जाए, इ उसमें क्या-क्या है पता है कि नए, पता है ना, तो जब तक ये चीज़ें हमारे मन के अंदर है तब तक आप किसे ने कुछ कर सकते, किसे कुछ ने है, क्यों इशुमसीने प्रभु होकर भी चेलों के पैर धोए क्यों, क्योंके वो दीन बना, उसने करके दिखाया एक नमुना संसार के लोगों के, कि मैं घुरू होकर भी क्या कर सकता हूं, समझे हो, एक नमुना दिखाया उसने, इसलिए जब तक शरीर की चीजें, तब तक इंसान किसे ने खुश कर सकता, समझे हो, किसे ने खुश कर सकता, परमिश्व को वो कभी भी खुश ने कर सकता, उसे खुश करने के लिए उसे वो जीवन पाने के लिए उस जीवन से जीवन की हर आशिश के पुपाने के लिए समझे हूं हमें आत्मिक बनना पड़ेगा क्या बनना पड़ेगा आत्मिक क्योंकि शरीर में रहकर हम कुछ नहीं ले सकते परनिशा से